Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत designer sleeves आप सभी को साथ शेयर करेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले हमने प्रिंटेड फैब्रिक और लाइनिंग के फैब्रिक दोनों ही पहले से ही कट करके रखे हैं कुछ इस तरीके से, और इसको मेजरमेंट कर लेंगे। इसकी लंबाई है पंद्रह इंच, इसको चौड़ाई है फोर पॉइंट फोर इंच। और कुछ इस तरीके से हम लाइनिंग को फैब्रिक को ऊपर के साइड रखेंगे और यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ते हुए इसे स्टिचिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, हमें दोनों साइड ही थोड़ी थोड़ी मार्जिन छोड़ेंगे और इसे स्टिचिंग कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देख ही सकते हैं दोनों साइड हमारा जो बॉर्डर है वो स्टिचिंग हो चुकी है। अब यहाँ से इसको कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक एक्स्ट्रा धागा को कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेनी है। तो जितना भी हमारा दोनों धार के धागा वगैरह है वो अंदर के साइड काफ़ी अच्छी तरीके से फोल्ड हो चुकी है। अब इसको हम अच्छे तरीके से कुछ इस तरीके से हाथों के मदद से सेट कर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर आयरन की सहायता से भी सेट कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा फिनिशिंग के साथ इस डिज़ाइन को क्रिएट करना चाहते हैं परफेक्टली तो आप यहाँ पर आयरन के सहायता से भी सेट कर सकते हैं। तो चलिए चारों किनार को जल्दी से स्टिचिंग कर लेते हैं। चारों साइड सिलाई लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा चारों साइड स्टिचिंग हो चुकी है और हमारा बॉर्डर भी तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर हम लेस यूज़ करेंगे। अगर आपका पास कोई सा भी लेस है गोल्डन कलर में आप ले सकते हैं। आप प्रिंटेड फैब्रिक में जो जो कि इस प्रिंट है ब्लू कलर में, तो आप ब्लू कलर में भी लेस ले सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से इस लेस को हम यूज़ करेंगे। अगर आपका पास ऐसा डिज़ाइन नहीं है, कोई और डिज़ाइन है, तो वो भी लेस आप यहाँ पर किन्नर के साइड पे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं इस लेस को हम कुछ इस तरीके से लगा लेंगे। तो दोनों साइड ही इस लेस को लगाना है। तो फ्रेंड्स अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना। जब भी हम नए नए वीडियोस अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो चलिए फटाफट से दोनों साइड को लेस लगा के इस बॉर्डर को कम्प्लीटली तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं हमारा जो बॉर्डर में लेस है वो लग चुकी है और काफ़ी अच्छी तरीके से तैयार हो चुकी है। अब ऊपर वाला पार्ट तैयार करेंगे, जितना भी धागा वगैरह है उसे कट करते हुए फिनिशिंग कर लेंगे। अब यहाँ पर पहले से ही हमने कटिंग करके रखे हैं। इसके लंबाई है 16 इंच और इसके चौड़ाई है 7.5 इंच। और यहाँ से हमें लेनी है 4 इंच और यहाँ से हम लेंगे 5 इंच।
कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक छोटा सा निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद यहाँ पर छोटा सा कट लगाएँगे। मिडिल पॉइंट में भी छोटा सा कट लगा लेनी है और कुछ इस तरीके से इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद यहाँ से हम प्लेटेस लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर हम प्लेटेस जो डालेंगे, थोड़ी सी बड़े वाला प्लेटेस डालेंगे। अगर थोड़ी सी बड़ी प्लेटेस डालते हैं तो इसको पहनने के बाद जो लुक आती है वो हर एक प्लेटेस नज़र आती है। इसीलिए हम यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी वाली प्लेटेस यूज़ कर रही हूँ। अगर आपका छोटा छोटा प्लेटेस पसंद है तो आप छोटा प्लेटेस भी यहाँ पर लगा सकते हैं। अगर ऐसा सेम डिज़ाइन क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐसा सेम ही आपको भी प्लेटेस को लगाना है। और प्लेटेस लगाते समय बहुत ही धीरे धीरे लगाते जाए, क्योंकि अगर कोई प्लेटेस ज़्यादा बड़ा या फिर कोई प्लेटेस ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए। इस बात को ध्यान रखते हुए इस प्लेटेस को लगा लेंगे। और हम देख लेंगे जो हमारा सेवन इंच एक साइड होना चाहिए और इन साइड में भी सेवन इंच होना चाहिए। तो हमारा मिडिल से लेकर सेवन इंच हो चुकी है। अब इसमें भी इन साइड में भी सेवन इंच हमें चाहिए होगा। तो उन हिसाब से ही हम इस प्लेटेस को डालेंगे। कुछ इस तरीके से डालते जाएँगे और जहाँ तक हमारा कट लगी हुई है, वहाँ तक ही हमें इस प्लेटेस को डाल लेनी है। तब जाकर दोनों साइड को जो इक्वल साइज़ होता है, वो अच्छी तरीके से मिल जाएगी। तो कुछ इस तरीके से इसको स्टिचिंग करेंगे तो यहाँ तक ही हमने कट लगी हुई थी तो यहाँ तक कट के हिसाब से ही हमें इसको लगा रही हूँ। अब दो देख ही सकते हैं थोड़ी सी हम यहाँ पर बड़ी प्लेटेस यूज़ किए हैं तो इसको जो लुक है वो कितना प्यारा आ रही है। अब हमारा हमारा जितना हमारा पास प्लेटेस है उसको भी हम अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे और सेट करने के बाद यहाँ पर अच्छी तरीके से स्टिचिंग भी कर लेंगे। तो हमारा sleeves हिसाब में जो sleeves के design ऊपर वाला हिस्सा कर्व साइज़ रहता है, उस हिसाब से ही इसको कर, स्टिचिंग कर लेंगे। बाद में हम जब इसको अटैच करेंगे कोई भी ड्रेस के साथ तो उसको हिसाब से ही हमें पहले स्टिचिंग करना होगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा बॉर्डर और ऊपर वाला पार्ट दोनों ही तैयार हो चुकी है। अब इसको हम कुछ इस तरीके से रखेंगे। यहाँ से भी थोड़ी सी यहाँ पर मार्जिन छोड़ देंगे और नीचे के शेष के ओर में भी यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ देनी है और सीधा ही बॉर्डर बॉर्डर को ऊपर के साइड रखना है और इसको स्टिचिंग कर लेंगे। कुछ इस तरीके से स्टिचिंग करने के बाद जो हमारा दोनों ही पार्ट है वो अच्छी तरीके से फिक्स्ड हो चुकी है। अब यहाँ से हमें इसको कटिंग कर लेनी है।
अब कटिंग होने के बाद देख ही सकते हैं हमारा जो स्लीव्स है वो बन के तैयार हो चुकी है। तो चलिए दिखाते हैं इसके फाइनल लुक। तो यहाँ पर आपको भी स्टिचिंग कर लेनी है। अगर चाहते हैं तो यहाँ पर हमने फाइव पॉइंट में ली है, फाइव पॉइंट पॉइंट के हिसाब से ही इसको स्टिचिंग कर ली है। अब स्टिचिंग करने के बाद इसको दूसरे साइड पलट लेंगे। इस डिजाइन बनाना बहुत ही आसान, बहुत ही आसान तरीका है, आप खुद देख सकते हैं। और इसको हर एक प्लेटेस काफ़ी खूबसूरती से बैठ चुकी है। अगर आप इस डिजाइन को क्रिएट करके पहनते हैं तो इसका हर एक प्लेटेस आपको नजर आएगी, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लगती है, बहुत ही गुड लुकिंग लगती है। तो आप खुद देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो के एक लाइक जरूर करना। Thanks for watching my video. चलिए फिर से मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसको पॉप भी कर सकते हैं और बनने के बाद बहुत ही चार चांद लगने वाले हैं आपका स्लीव्स में। और इसको बेसिकली ब्लाउज के स्लीव्स में ही यूज़ करना। ब्लाउज के स्लीव्स में अगर यूनिक डिज़ाइन आप चाहते हैं तो इस डिज़ाइन को ज़रूर कैरी करना। कोई भी स्लीव्स के कोई भी ब्लाउज के साथ इस स्लीव्स चल जाएंगे और देखने में बहुत ही खूबसूरत लुक देने वाली है।